पर आज मैं आपको बता दू कि शंकर वगवान को बिल्वपत्र चड़ाओ तो तीन पत्ती का एक बिल्वपत्र संकर वगवान के माथे पे रखना चाहिए और वो भी माविन ध्यान रख लेना कभी भी बिल्वपत्र को सीधानी रखना चाहिए बिल्वपत्र को सदेव उल्टा रखना चाहिए केसा रखना चाहिए उल्टा और एक बात और बिल्वपत्र चड़ाते समाई एक बात और ध्यान रखना चाहिए कि बिल पत्री की डाली में अगर गठान हो तो गठान तोड़ करके शंकर भगवान के यहां पर चड़ा देना और जैसे शंकर भगवान के यहां पर बिल पत्र चड़ा होगे तो क्या कुल में मिलेगा शंकर भगवाने का कि जो मेरे को तीन पत्ता चड़ाए तो शंकर भगवाने का कि एक जनम नहीं दो जनम नहीं तीन जनम का भी पाप होगा और तीन पत्ती का एक बिल पत्तर चड़ा दे तो शंकर भगवाने का कि तीन जनम का पाप नश्ट करने में देहर नहीं पर देहर नहीं और शंकर भगवान को अर्पन कर देना, जल चड़ा देना, शंकर भगवान में का कि एक जनम का नहीं, दो जनम का नहीं, तीन जनम का भी पाप होगा, तो कोई दुनिया तेरे को पापी कहे, कोई दुनिया तेरे को अभागल कहे, पर मेरे को बिल्व पत्र चड़ा दे, तो त पर एक बात और ध्यान अखना मेरी मां कभी भी बिल्वपत्र सोमवार के रोज मत तोड़ना कभी लोगों को मैंने देखा कि सबसे यादा सोमवार के दिन तोड़ते हैं और तोड़ते भी कैसे मेरे को बड़ा दूगो होता है एक डंडा लेंगे उसको दराता बांदेंगे डाली कटे जाएंगे कुलाडी लेंगे कुलाडी से उसकी डाली काटेंगे और सुन लेना शंकर वगवान ने कहा कि जो मेरे बिल्वपत्र का अपमान करता है जो मेरे विल्वपत्र की अगर ज्ञान नहीं लेता है जो मेरे विल्वपत्र की अवग्या खड़ता है संकर भगवान का कि एक विल्पत्र नहीं वो अजार अजार विल्वपत्र भी चड़ा दे तो संकर प्रसंद होने वाड़ा नहीं है और ये कोटेश्वर का प्रांगन है बोले नाथ बगवान का प्रांगन है और सभी माता बेनों को एक बार धन्य बाद दूँगा इतनी सुन्दर कथा का आप लोगों ने एक आधार रखा श्युपुरांगा इतना ज़रूर कोंगा कि गुंति की जितनी मेरी मा बेन है सावन मैने के अंगर एक बिल्वपत्र लाना यहां पर नरसरी से बिल्वपत्र लाना और बिल्वपत्र का पूजन करके बिल्वपत्र का अर्चन करके या कोटेश्वर धाम में एक बिल्वपत्र लगा देना और शंकर भगवान ने कहा कि जो मेरे भिल्व पत्र को छोटे से लेकर के बड़ा करता सुन लेना अपने करे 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 शंकर भगवान कहते हैं कि एक छोटा सा भिल्व पत्र पत्र पर ये सब सुन लेना सामन मेने में लाना अपन करें और इतना बड़ा हो जाए तो शंकर वगवाहन ने अश्रवाद दिया कि जो छोटे से बिल्व पत्रों को लागर बड़ा पेड बना दे तो संकर वगवाहन ने का कि जो सो मंदिर संकर के बनाए और उसका पुन saving मिलता है अगर एक बिल्व पत्त्र बोत्य शंकर भगवाने का की सो संकरजी के मंदिर बनाने का पुन्य में उसे देने में दिहरने करते। कहां बढ़ाओ गया एक बिल्वपत्र बोदो शंकर भगवाने का कि सो मंदिर बनाने का कुन्य मिल जाएगा रोजना जल चड़ाओ परपड़ करो और बिल्वपत्र की महिमा साधारन नहीं है मेरी माँ मेरी बेहने द्यान से सुनना जहां पर बिल्वपत्र होता है संकर भगवाने का कि मैं खुद निवास करता है ब्रह्मा विष्णु महेस महापन निरंदर वास करते है शंकर भगवाने का कि अगर आप जल नहीं चड़ा सकते है शंकर भगवान को आप दूद नहीं चड़ा सकते हो आप दही नहीं चड़ा सकते हो और शंकर भगवान ने का कि जो बिल्व पत्र को दूद चड़ा दे जो बिल्व पत्र को दही चड़ा दे जो बिल्व पत्र को शक्तर चड़ा दे तो शंकर भगवान ने का कि मेरा पूजन होने में भी देर नहीं लगती है और बिल वो पत्र चड़ाने से तीन चीजे मिलेगी कितनी तीन जो मां जो वेहन जो श्यू भगवान को पर जो बिल वो पत्र आरपन करता है तो शंकर भगवान ने का कि सबसे पेली चीज मैं उसे देता हूँ उस चीज का नाम शांती जो मेरे वो बिल वो पत्र चड़ाए मैं उसको शंती देने में भी देने करता हूँ दूसरा जो मेरे वो बिल वो पत्र चड़ाए संकर भगवान ने का कि मैं उसे दूसरी चीज देता हूँ और उस दूसरी का नाम शांती का नाम संपत्ती दी कभी भी पईसाथी करनी निया निया रोजाना बिल्गो पत्र चड़ा रोजाना शंकर भगवाल का आरा धन करूँ शंकर भगवाल ने का कि केसे न केसे के व्यवस्ता करूँगा और संपत्ती देने में भी देर ने करूँगा और तीसरी चीज जो मेरा